फूल बिछे हों या कांटे हों, राह न अपनी छोड़ो तुम, चाहे जो विपदाएं आए, मुख से जरा न मोड़ो तुम, मुख को जरा न मोड़ो तुम। साथ रहें या साथी रहे न साथी, साथ रहें या रहे न साथी, हिम्मत मगर न छोड़ो तुम। नहीं कृपा की भिक्षा मांगो, ना करना दीन बंजोड़ो तुम। बस ईश्वर पर रखो भरोसा, पाठ प्रेम का पढ़े चलो, जब तक जान बनी हो तन में, तब तक आगे बढ़े चलो, जब तक जान बनी है तन में, तब तक आगे बढ़े चलो। जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel Awadh academy पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों, आज की क्लास में वन्यजीव संरक्षण की श्रृंखला में हम आगे बढ़ते हुए आगे बढ़ रहे हैं और इसी श्रृंखला में हम आगे चलेंगे क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अभी बची हुई हैं इसमें आप लोगों को जानने के लिए। जैसे कि अभी तक हमने बात किया था घड़ियाल और मगरमच्छ के संरक्षण की, ठीक है, तो उसी क्रम में हम आगे चलते हैं और ये आज का हमारा क्लास 18वां है। अगर आपने हमारे इसके पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में चले जाइए। प्लेलिस्ट में आपको उत्तर प्रदेश जीके के या उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के नाम से मिलेगा। आप उस प्लेलिस्ट में पूरे संपूर्ण यूपी जीके देख सकते हैं। और आपको अगर मैथ और रीजनिंग अन्य क्लासें चाहिए तो प्लेलिस्ट में पड़े हुए वीडियो हैं, आप उनको भी देखकर अपना पढ़ सकते हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए हम इस श्रृंखला में आगे बढ़ेंगे। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर लीजिए, ठीक है। तो इस कड़ी में चलते हैं। देखिए भैया, सन 1984 में, 1984 1985 1984-85 में से लखनऊ कहाँ पर है? आपके उत्तर प्रदेश है। लखनऊ के कुकरैल वन, ठीक है, कुकरैल वन में लुप्तप्राय प्रजातियों के प्रजनन के लिए प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है, ठीक है, स्थापित किया गया है। यहाँ पर काला हिरन, उदबिलाव, कांकेर आदि आदि लुप्त प्रजातियों की प्रजनन योजना चल रही है। ठीक है। प्रदेश में 1986-87 से कछुआ पुनर्वास योजना चलाई जा रही है। कछुआ पुनर्वास योजना चलाई जा रही है। इस योजना में मांसाहारी कछुआ को संरक्षण प्रदान किया गया है। संरक्षण प्रदान किया गया है। यह योजना गंगा एक्शन, कौन से? गंगा एक्शन प्लान के अंतर्गत केंद्र द्वारा पोषित है। ठीक है। कौन सी? कछुआ पुनर्वास योजना जो है 1986-87 से चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत मांसाहारी कछुए को संरक्षण प्रदान किया जा रहा है। यह गंगा एक्शन प्लान के अंतर्गत पोषित की जा रही है। ठीक है, आगे चलते हैं। वाराणसी के रामनगर से राजघाट के बीच लगभग 7 किलोमीटर गंगा नदी के क्षेत्र को 1989 में कछुआ अभ्यारण्य, कछुआ अभ्यारण्य घोषित किया गया है, घोषित किया गया। ठीक है, रामनगर से राजघाट के बीच 7 किलोमीटर की दूरी को कछुआ अभ्यारण्य के रूप में घोषित किया गया है। ठीक है बाबू। राष्ट्रीय जलजीव, राष्ट्रीय जलजीव गंगा डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन, इसका जो आपका गंगा डॉल्फिन का जो लोकल नाम है इसे सुइस या सुसु के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये लोकल लैंग्वेज में इसको सुइस या सुसु बोला जाता है। ये प्रयागराज, प्रयागराज से मिर्जापुर, मिर्जापुर तक, मिर्जापुर तक गंगा में अधिक सरलता से मिलती हैं। ठीक है, कहाँ मिलती हैं? तो गंगा में बहुत आसानी से सरलता से मिल जाती हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं प्रदेश में, प्रदेश में गंगा डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन की कुल संख्या, गंगा डॉल्फिन की कुल संख्या 1275 है। कितनी है? 1275 है। ठीक है बाबू। प्रदेश प्रयागराज, प्रयागराज का मेजा, प्रयागराज का मेजा, कोरांव क्षेत्र, कोरांव क्षेत्र तथा अलीगढ़ का, अलीगढ़ का गवाना क्षेत्र, गवाना क्षेत्र काले हिरण के लिए प्रसिद्ध है। काले हिरण के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, यहाँ पर काला हिरण पाया जाता है। ठीक है, और एक चीज़ और है, ये अलीगढ़ का जो गमाना क्षेत्र है या गैर वन क्षेत्र के लिहाज से, गैर वन क्षेत्र के लिहाज से सर्वाधिक काला हिरण यही मिलता है। ठीक है, यहीं पर जो है सबसे अधिक काला हिरण मिलता है। ओके, समझ में आया? चलो आगे चलते हैं दोस्तों इस श्रृंखला में। तो बात करें मयूर संरक्षण केंद्र की, मयूर संरक्षण केंद्र की, तो मयूर संरक्षण केंद्र वृंदावन मथुरा में है। कहाँ पर? वृंदावन मथुरा में है। ठीक है, वृंदावन मथुरा में है। तितली पार्क की बात करें, तितली पार्क तो भैया ये आपका लखनऊ एवं कानपुर के प्राणी उद्यान में है। ठीक है, कानपुर और लखनऊ के प्राणी उद्यान में है। अगर हम बात करें तो भारत का पहला night safari park, night safari park, night safari park Noida, Noida जिसे ग्रेटर नोएडा के नाम से भी जाना जाता है, ग्रेटर नोएडा में स्थित है। अगर हम बात करें बब्बर शेर, बब्बर शेर प्रजनन, बब्बर शेर प्रजनन केंद्र तथा lion safari park, lion safari park, lion safari park Etawah, Etawah में स्थित है। ठीक है, और ये जो आपका लायन सफारी है, लायन सफारी को इंग्लैंड के इंग्लैंड के लॉन्गलीर सफारी पार्क के आधार पर इसका निर्माण हुआ है। ठीक है, तो उसके आधार पर इसका निर्माण हुआ है। आगे बात करें, देश का पहला डॉल्फिन सूचना केंद्र, डॉल्फिन सूचना केंद्र चंबल नदी है, चंबल नदी क्षेत्र है। ठीक है, डॉल्फिन सूचना केंद्र जो है चंबल नदी का क्षेत्र है। ओके बाबू, देश का सबसे बड़ा घड़ियाल अभ्यारण्य, देश का सबसे बड़ा घड़ियाल अभ्यारण्य, घड़ियाल अभ्यारण्य चंबल नदी क्षेत्र है। ठीक है भैया, तो चंबल नदी क्षेत्र भी है देश का सबसे बड़ा घड़ियाल अभ्यारण्य। ठीक, अगर हम आगे चलते हैं तो भालू के पुनर्वास हेतु, किसके? भालू के पुनर्वास हेतु, भालू के पुनर्वास हेतु रेस्क्यू सेंटर मथुरा में स्थापित किया गया है। कहाँ पर? मथुरा में स्थापित किया गया है। ठीक है, सर्वाधिक पक्षियों की प्रजातियां, सर्वाधिक पक्षियों की प्रजातियां राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य क्षेत्र है, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य क्षेत्र है, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य क्षेत्र है। ठीक है, 2014 में, वर्ष 2014 में प्रदेश में विंध्य इको टूरिज्म पॉलिसी घोषित की गई। इको टूरिज्म पॉलिसी घोषित की गई। ठीक है, इको टूरिज्म पॉलिसी घोषित की गई भैया। चिंकारा प्रदेश में के चिंकारा प्रदेश के विंध्य जंगलों में तथा गैंडा तराई क्षेत्र में पाया जाता है। ठीक है, तराई क्षेत्रों में पाया जाता है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान या Dudhwa tiger reserve, Dudhwa tiger reserve, Dudhwa tiger reserve प्रदेश में पर्यटन सुविधायुक्त, पर्यटन सुविधा मुक्त टाइगर रिजर्व है, टाइगर रिजर्व है। ठीक है, पर्यटन सुविधा मुक्त टाइगर रिजर्व है। वन्य जीव प्रशिक्षण केंद्र की अगर हम बात करें, वन्य जीव प्रशिक्षण केंद्र, वन्यजीव प्रशिक्षण क्षेत्र लखनऊ, लखनऊ व इटावा, लखनऊ व इटावा में है। ठीक है, लखनऊ व इटावा में है।
ठीक, बर्ड फेस्टिवल हर वर्ष दिसंबर के प्रथम सप्ताह में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो दिसंबर के प्रथम सप्ताह में मनाया जाता है। वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह, वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह 1 से 7 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह जो है 1 से 7 अक्टूबर तक मनाया जाता है। ठीक, तो दोस्तों इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे हम और हम आपको एक बार में एक नज़र डाल देते हैं पंक्षी विहार और वन्यजीव विहार के बारे में।